सपना था कि चोपता आके बरब बारी देखना ना सुन्दर सा दिखाई दे रहा है ताजी ताजी अभी यहाँ पर बरब गिरी हुई है इसने भी प्रिती की पिदाई की वीडियो देखी सारे रोने लगे भई समिता समझा रही है कि क्या करें जाना तो है सुबह के साड़े आट हो रहे हैं और आज बाहर का माहौल देखे अरे वा क्या गजब का दिखाई दे रहा है सामने की चोटियों पर खूब सारी बरबारी हुई है कलकी हलकी फुलकी और आज से पपपजी अपनी ड्यूटी पर भी जा रहे हैं चुटियां हुई पूरी लगबग काम भी नहीं पढ़ गया आप चुटियां भी पूरी और यह दोनों देखे मास मजे से यहां पर हैं पीती चले गई लेकिन यहां पर आपने हाथ छोड़ गई नहीं सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भन अमस्कार मेरा नाम है अलोक राना और स्वागत है आप सभी का देभूमी उत्राखंड के इन खूप सुरत पहाड़ों से अभी सुबह के करीब साड़े दास हो रहे हैं और आज के दिन की सुरवात भी हो चुकी है और यह लड़की और आज आ रही है प्रीती स्कूल बहुत टाइम के बाद अपना सारा डॉक्यमेंटेशन पूरा करने के लिए क्योंकि इसका जो बियाट का कोर्स था वो भी लगवग अपने आखरी चरण में है पांस आज से चरणी बचल रहा है अमा को कैसा लग राज कल प्रीती के बिना भी बनाया बनाया नास्ता मिल रहा है बहुत अच्छा लग रहा है आज गर जा रही हो तो बहुत सुन लग जाएगा कितने साल बाद मिलते कब मिलते अब आते की नहीं आते अब देखो इनके साथ इतनी अटेज्मेंट हो गई आज सुबह मैं ममी भी थोड़ा उदास हो गई थी कि आज दीरी जा रही है तो तब चलो जी अभी यहां दूपर बैटे हैं मस मज़े से थोड़ी देर में दूप चले जाएगी और आज भी प्लान तयान हो गया है सुसमिता का अपने घर जाणे का अब पृती का आज वैसे प्लान था देरा दुन जाने का और सुसमिता ने इनके साथ ही जाना था पर क्या हुआ कि प्रिती का प्लान होई चेंज्ज आंटी जी से परमिसन मिल गई है और प्रीती को घर जाना था आज पर क्या करें प्रीती रो रही यह आप है तो सुस्मिता समझा रही है कि क्या करें जाना तो है आज का लंच वी बनके तयार हो चुका है खूब सुरत पहाड़ों के सामने उपर पर चोटें वे फिट से बरबारी अभी हो रही है और सुस्मिता बोली कि इसको चोपता जाना है बरब देखने के लिए देखते हैं प्रीती लोग अगर हाँ बोलते हैं तो वहाँ जरूर जा है आज बहुत दिनों के वाद माने बनाया है वै खाना नहीं तो पूर असमिता बना रही थी माज खाने में सभ सब कुछ लाई लेकिन गी कर डबबा बूल गई है अवा हमको एक कहानी आ रही हैं अश्मिता बोली हमारी आज़ एंब भी कूछ कहानी अब क्या कहानी एक है बात्रवीन होग पापने होगा। स्केंटीं और वह कुछिट रखा इटिर टारने तो फिर उसको कुछ इतia कना था वह ओ्र बहुत है तरी कि थे बाष जा कि इतना फ़ाय चूंप रुदो कि इतना कि जारी ठेड मेर पापर्ड़ का सी उसको सिरिशन से कुछी हैं वह याद एयो अर edit हमारे कहानी है कि दामाद ने बोला वाले कि सासजी आज मेना इतना लंबा सांप देखा कि यहां से और वो गी के कटोरे तक वर ऐसी भी कुछ कहानिया है मा वला गी बूल गी थी घर के ठीक सामने मदविसर वैली के यहां पर और यहां पर इन पहाणों पर बरबारी हो रही है सामने इस वारी पहाड पर भी बरब पढ़ रही है और कल चोपता गाटी और आसपास भी बरब बारी हुई है तो वहां चलते हैं बरब देखने के लिए और अभी साम हो चुकी है साइद हम संसेट के ताइम टक वहां पहुँच जाएंगे और घर के निरेष्ट जहां तक ह जहां बरब मिल सकती है अभी और हमार साँ चली है सुसमिता प्रिती के हैजवेंड और प्रिती मा की तयारी तो हो चुकी है पुराने घर पे जाने की सबसे मुस्किल काम है मा का और अगर किसमत अची रही ना इसको लाइव स्नोफॉल भी देखने को मिल सकती है और सेट अप देखे वही महंगे ब्लोगरों के बड़े-ब्लोगरों के रोड के माइक है यह लो आइफोन पहली बार ऐसे बेटाइम पे जा रहा हूं चोपता की और वहां से संसेट ही दिखेगा अब चलाजी माय के आके माय के की भावी चाची बॉडी लोगों से मिलके तो बढ़िया लगता है बढ़िया क्या की बहुत बढ़िया जिसने भी प्रिति की बिदाए की वीडियो देखी सारे रोने लगे बैए क्या बुले अब होगे चुटी है यो किछा तो यह जी अपना मंसुना मार्केट बाकी यहां पर थोड़ी बहुत ही कुछ गाडियां लगी हुए है और यहां से चोपता है लगबग 35 किलोमेटर के आसपास प्रिति के हजुए ने देखिए अपने गाड़ी को कैसे सजा रखा है और यह एक् गंटा आने में लगेगा एक गंटा हम वहाँ पर नजारों का अनन्द लेंगे प्रिति के फैन मिलगे इसको ली बच्चे अब जैसे से हम चोपता की और आगे को बढ़ रहे हैं सामने की पहाड़े पर देखिए बरब के हम कापी नजदीक पहुंचने वाले हैं तो जैसे गाड़ी से बाहर निकले तो चारों और का माहोल देखिए कितना सुन्दर सा दिखाए दे रहा है ताजी ताजी अभी यहाँ पर बरब गिरी हुई है चोपता अभी भी यहाँ से तीन-चार किलमेटर की दोरी पर है और साथी यहाँ पर संसेट के टाइम की लालि इस सीजन की मैं यह पहली बरब बारी इतनी नजदीक से देख रहा हूं बहुत ही बढ़िया लग रहा है यह उपर से देखो बरब फैंक रहे पाकी यह देखिए बिलकुल ताजी ताजी सी बरफ कली यह यह बरब बारी हुई है और लगभग न एक इंच के आसपास बरब पड़ी हुए है चरजी सुस्मिता का एक इस सपना था कि चोपता आके बरब बारी देखना तो पूरा हुआ हो गया चलो बढ़िया है आज वैसे इसको घर जाना था अच्छी बात यह तो बस मस्ती में लगए बरब के वीच खेलने पर छोटी बच्चों की तरह है यह देखे चपलों में चोपता जितनी बार आओ उतनी बार यहां के नजारे तो अलगी रहते हैं गर्मियों में अलग माहौल मॉंसुन में अलग और आजकल बरबारी के टाइम पर तो बड़ा सुन्दर रहता है माहौल जिस सीज के लिए हम चोपता में आये थे फाइनली वह इधर साइट यह बरफ और सामने देखिए कितना प्यारा सा संसेट हो रहा है बहुत ही सुन्दर था यही सब देखने के लिए तो हम यहां इतनी दूर आए थे बड़ा सुन्दर गजब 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 पहाड़ों के नजारे देखके तो मज़ा ही आ गया वह इसी बात के लिए हम यहां पर आये थे सुस्मिता को कैसा लगा बहुत ही अच्छा बहुत मज़ा आया संसेट देखने के लिए सब से सुन्दर वैसे ना यहां से चोपता भी एक जो किलोमेटर और है थोड़ सा आग लेकिन वहां तक नहीं जाएंगे यही से गाड़ी को बैक कर देते हैं क्यांकि अंदेरा भी होने वाला है टाइम से घर भी पहुँचना है करकी और आगे बढ़ते हुए अभी थोड़ा सा रुके हैं कुछ खापी के आगे बढ़ेंगे और गाड़ी में न तवियत खराब सी हो रही है गुमावदार रास्तों पे अजीब सा हो रहा है और पिश्टी बार न आमने यहीं पे लंच वगरा था जमेहा चोपता वैली म देखे जी बिना आके तो यहां चोपता गाटी में काम नहीं चलने वाला है बहुत ठंडा महौल है वाकि यहां से ड्राइब करके मैं जाओंगा क्योंकि सर घूम रहा है गाड़ी में पीछे बैठने से तो यह अजी रात के टाइम पर अपना उखी मत मार्केट वाकि यहां पर दो बसें अभी आई हुई है हिम्गरी एक्स्प्रेस जो कि कल सुबह यहां से जाएगी हरिद्वार के लिए एक रोडवेज है वो जाएगी देरहदून के लिए टाइम अभी साड़े साथ हो रहा है म मार्केट में पहुंच चुके हैं यहां मार्केट तो बिल्कुल सुनसान सी ओर्खी है पहाडों की मार्केट का यह यहाल रहता है सर्द्यों में लोग फटापट से अपने घरों को निकल जाते हैं बाकी इसके बाद आप लोग अगर चोपता की ओर आना जाते हैं तो आ सकत के लिए जै हिंद जै भारत जैद भूमित्रा खंडे